Hello everyone, welcome you all at my YouTube channel the nursing academy. Myself Purnima. आज हम बात करेंगे doctor Ram Manohar Lohia institute of medical sciences की तरफ से रिलीज हुई रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। यहाँ पर ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है doctor Ram Manohar Lohia R M L institute of medical sciences की तरफ से, लखनऊ की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। एडवर्टाइजमेंट नंबर इतने के अंतर्गत fifth January two thousand twenty three को नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, जिसमें यहाँ पर अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी रिलीज किए गए हैं, जिसमें नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट, वेटनरी ऑफिसर की पोस्ट रिलीज किए गए हैं। यहाँ पर हम डिटेल में बात करेंगे नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट के बारे में। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितने रिलीज किए गए हैं, क्या क्वालिफिकेशन आपको चाहिए, किस तरह से अप्लाई करना है, एज लिमिट क्या रखा गया है, इसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपका मंथली रेमुनरेशन क्या रहेगा, कौन कौन से टर्म्स एंड कंडीशन है जो आपको फॉलो करने हैं, सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। यहाँ पर जैसे हमने बताया नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है आर एम एल लखनऊ की तरफ से, जिसमें यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से कैंडिडेट को सेलेक्ट किया जाएगा। यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो टोटल फोर्टी पोस्ट रिलीज किए गए हैं, चालीस पोस्ट रिलीज किए गए हैं, जिसमें आपका मंथली रेमुनरेशन जो रहेगा forty one thousand nine hundred sixty two rupees per month रहेगा। इसमें वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से कैंडिडेट को सेलेक्ट किया जाएगा। वॉक इन इंटरव्यू का डेट जो है tenth of January two thousand twenty three है। इलेवन ए एम आपको प्रेजेंट होना है। वेन्यू की बात करें तो एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक में आपको प्रेजेंट होना है। Administrative administrative block of doctor Ram Manohar Lohia institute of medical sciences, तो यहाँ पर आपको प्रेजेंट होना है। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए यहाँ पर अप्लाई करने के लिए, तो B S C honours nursing में है आपका, या फिर बी एस सी नर्सिंग है किसी भी I N C recognised institute या फिर यूनिवर्सिटी से, या फिर पोस्ट बेसिक सर्टिफिकेट है आपके पास, B S C post certificate है किसी भी I N C recognised institute या फिर यूनिवर्सिटी से, और आपका रजिस्ट्रेशन है स्टेट नर्सिंग काउंसिल या फिर I N C से, या फिर आपने जी एन एम किया है किसी भी I N C recognised institute या फिर यूनिवर्सिटी से, और आपका रजिस्ट्रेशन है S N C या I N C से, और जी एन एम अगर आपने किया है तो जी एन एम के साथ आपके पास टू ईयर का क्लिनिकल एक्सपीरियंस है मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दोनों ही केस में अगर आपने बी एस सी नर्सिंग किया है या फिर जी एन एम नर्सिंग किया है तो दोनों ही केस में आपके आप रिटायर्ड होने चाहिए, रिटायर्ड गवर्नमेंट सेक्टर में से या फिर सेमी गवर्नमेंट या फिर कॉरपोरेट बॉडीज से अगर आप रिटायर्ड हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये नोटिफिकेशन जो रिलीज़ किया गया है रिटायर्ड कैंडिडेट के लिए रिलीज़ किया गया है, जो कि गवर्नमेंट से रिटायर्ड हो या फिर सेमी गवर्नमेंट या फिर गवर्नमेंट कॉरपोरेट बॉडीज से हो, तो उनके लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है। कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है। यहाँ पर कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर कैंडिडेट को सेलेक्ट किया जाएगा। बात करते हैं आपको इंटरव्यू के टाइम पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं, क्या क्या लेकर जाने हैं। तो आगे हम आपको प्रोफार्मा दिखाने वाले हैं एप्लीकेशन फॉर्म का। यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगाना है, पेस्ट करना है, साइन किया हुआ application form along with C V, C V भी आपको लेना है अपना।
सी वी के साथ आपको अटेस्टेड कॉपीज लेना है रेलेवेंट डॉक्यूमेंट का और attested copy of P P O interview के टाइम पर आपको लेकर जाना है। यहाँ पर मैक्सिमम एज लिमिट जो रखा गया है forty sixty four years age limit रखा गया है, तो सिक्सटी फोर ईयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ये आपका एज जो काउंट किया जाएगा वो डेट ऑफ इंटरव्यू का जो इंटरव्यू का जो डेट है तब तक का काउंट किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको टेन्योर जो रखा गया है कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, तो यहाँ पर टेन्योर जो रखा गया है वो मिनिमम वन ईयर का रखा गया है। ये एक्सटेंड भी हो सकता है तो फाइव ईयर हो सकता है या फिर रेगुलर अपॉइंटमेंट भी हो सकता है। यहाँ पर कोई भी टी ए या डी ए आपको नहीं दिया जाएगा इंटरव्यू अटेंड करने के लिए। इसके अलावा बात कर रहे थे कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने हैं साथ में, तो आपको कैंडिडेट को अपने पास सी वी रखना है। अपना सी वी के साथ आपको एप्लीकेशन फॉर्म जो है फिलअप किया हुआ एप्लीकेशन फॉर्म रखना है। उसके साथ जो भी डॉक्यूमेंट रेलेवेंट डॉक्यूमेंट है आपका सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज रहेगा उसका, जिसमें आधार कार्ड भी रहेगा आपका, आधार कार्ड, हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, डिग्री सर्टिफिकेट जो भी है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट और लास्ट पे स्लिप आपका रहेगा। तो ये सब का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज रहेगा और ओरिजिनल भी आपको साथ में लेकर जाना है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी आपको साथ में रखना है वेरिफिकेशन के लिए। तो ये सारी चीज़ें आपको लेकर इंटरव्यू अटेंड करना है। इंटरव्यू का डेट जैसा हमने बताया tenth of January two thousand twenty three eleven A M है। Administrative block of the institute आपको प्रेजेंट होना है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो यहाँ पर इंटरव्यू अटेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आगे हमने बताया ये एप्लीकेशन फॉर्म दिया है, ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिलअप करना है। इसका पी डी एफ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अदर क्वेरी के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए इस चैनल को। इसके अलावा बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you.